साथ सिंगत जी प्रेम से कहना साथ सिंगत स्था सट्वे संसमागम के दूसरे रोज भी पहले दिन की तरह पूर्ण आनंद मैवाता वरन बना हुआ है एक एक पल हमें आनंदित कर रहा है दर्शनों से अमोलक बचनों को जो हमने श्रवन किया उनसे फिर्दे के एक एक तरंग भक्ती में डूबी हुई जिसके कारण जीवन में आनंद आता है यही भाव से युकताब मिल जूलकर इन घड़ियों को मुबारक बना रहे हैं घड़ियां लमे पल तो वो तो समय जिसको हम कहते हैं वो अपनी रफ़तार से चलता चला जाता है लेकिन उनी घड़ियों और उनी लमों को मुबारक बनाया जा सकता है जब हम अपने हिर्दे के भाव भक्ती वाले बना लेते हैं जब हमारे हिर्दे में समर्पन भाव हो जाता है जब हम इसी के एसास में डूब जाते हैं और फिर वो घड़ियां और लम्हें वो पल्क छंड जो बीतते हैं वो सुन्दर होते हैं कई दफ़ा दास ने धोराया कि जब ये नई सदी कागमन हुआ जब सन दो हजार में हमने परवेश किया 1999 के बाद जब ये 2000 चड़ा तो उस वक्त एक स्लोगन इसी मिशन के मंच से दिया गया के युग सुन्दर सदियां सुन्दर हर पल सुन्दर गर मानव जीवन हो सुन्दर के युगों और सदियां और पलों लम्हों के सुन्दरता गर मानव जीवन हो सुन्दर जिन भावनाओं का जिक्र हो रहा है वो भावनाएं हिर्दे में घर कर जाती है तो जीवन सुंदर बन जाता है यानि कि घडियां लम्हें योग सदियां उनकी महत्ता मन की सुंदर्ता के कारण है इसी लिए यहाँ पर इसी मन की सुन्दरता के लिए जो हमें असल में इंसानी स्वरूप परदान करता है क्योंकि भावी तो है जो हमें इंसानी जामे में होते हुए शैतानियत के रास्ते पे चलाते हैं हैवानियत के रास्ते पे चलाते हैं ये हिर्दे के भाव ही होते हैं ये हमारा अंदकार में हमारी अंदकार में सोच ही होती है जिसके कारण हम इस मानवी जिसम को भी कलंकित करते हैं मानव जाती को कलंकित करते हैं तो यहां पर मन की सुंदर्ता की बात हो रही है जिसके कारण इंसानी वजूद में होकर भी हम देवता का रूप बन जाते हैं और देवता का रूप ही नहीं हम परमात्मा का रूप बन जाते हैं जैसे कि सदैव से संतो गुरु पिर पगंबरों ने जो ये विदी और धंग बताया एक आतम रूप होने का एक परम अस्थित का रूप बनने का यही एक ढंग है तो इसी लिए आज सभी आप मिलवैट कर इनी भावनाओं को और सुद्रिड करने के लिए अपना महत पूरन योगदान दे रहे हैं इस समागम के अवसर पर जो मिशन का धे है उसके अनुसार ही जगए जगए पर रहने वाले आप हिंदोस्तान के हर प्रांथ से नुमाइंदगी यहां इन मैदानों में हो रही है विश्ट के अनिकों मुलकों से हो रही है तो इसी अभी प्राय को पूरा करने के लिए अपनी अपनी जगाओं पर रहकर उनी भाशाओं का इस्तमाल करते हुए जो प्रांतिय भाशाओं हैं उनी भाशाओं को उपयोग करते हुए उसी रहन सेन के अनुसार इन भावनाओं को उजागर कर रहे हैं जैसे आपने ऐसे अमोलक बचन श्रवन किये जो हमें और जागरिती परदान कर रहे थे गितों के रूम में, कविताओं के रूम में, बक्ख्यान के रूम में वो हमारा भी ध्यान इस तरफ ही दिला रहे थे कि भाशाएं, पहरावे, कल्चर्ज, संस्कृतियां ये बाहरी हमारे लिबास, हमारे शक्ल और सूर्टें ये ये प्राइमरी नहीं है ये सब कल्चर्ज और ये सारी चीजें बाद में जुड़ी है जो मूल है, जो प्राइमरी है वो वास्विक्ता में हमारा एक असल रूप, एक मानवाला जिसमें आत्मा बस्ते है, आत्मा जो परमात्मा की अंश है जो डिविनिटी, जो एक डिवाइन परमात्मा ईश्वर निराकार इसी की अंश आत्मा बस्ते है, हर घट में तो उसको मुख्य रखना, उसको मूल रूप में उजागर कपना अपने जीवन में तब वास्विक्ता में हमारे जीवन का महत्व बनता है और हम एक सही इंसान कहलाने के हगदार बनते हैं ये लोग और परलोग दोनों को सवारने वाले बन जाते हैं इसी लिए मूल के साथ जुड़ने की सदैव से महापुशो भगतों ने ये बात की है ये आत्मा कब से भटकी हुई अपने मूल से आवा गवन के बंदन में पड़ी हुई अग्यानता बरकरार रही अग्यानता बरकरार ना रहती तो इसका आवा गवन का बंदन समाप्थ हो गया होता और जब जब भी स्माप्त होता है, इस संदकार के मिड़ने से होता है, ग्यान के उजाले से होता है, अपने असली रूप में स्थित होने से होता है अगर आवागमन के बंदन चलते रहे उसका कारण यही रहा क्योंकि जो हमने बाहरी सिलसलों को महत्ता दे दी हमने अपने पहराओं को, अपने भाशाओं को, अपने संस्कितियों को और नाना परकार की दुनियावी सिलसलों को विशेश्टाएं दी और उनी तक सीमित रहे गए वही अपनी पहचाने बना ली वही अपनी आइडेंटिटी बना ली और जो मूल रूब में जो हमारी असल आइडेंटिटी थी उसमें हम स्थित नहीं हुए उससे अंजान रहे यानि कि आत्मा अंजान रही तो इसी लिए इसके आवागमन के बंदन से इसको निजात ना मिले जम जम मरे मरे फुन जमे बहुत सजाए प्यादे इस लम्मे कादर करीम ना जाना जेतो तिल पीड़े जो काणिया ये जनवना मरना ये इस आत्मा के साथ चलता चला गया शरीड धारन एक के बाद दूसरा एक योनी के बाद दूसरी योनी ये स्सला चलता चला गया तो जहां पर ये आत्मा के लिए एक कश्ट का कारण ये अग्यानता वहाँ पर जैसे कहा के इनसान के मियार को नीचा गिराने के लिए भी यही अज्यानता कारण हमेशा से बने है आज भी अगर ये इनसान का म्यार गिरा है उसके पीछे यही अज्यानता का अंदकार है जिस संदकार को ढो रहे हैं जिस डाकनेस में हम एक विचरन कर रहे हैं जो आत्मा के साथ भी जुड़ा हुआ अंदकार मन पे भी छाया हुआ ये अंदकार इसी अंदकार ने भ्रहम पैदा किये और भ्रहमों ने हमें किस कदर बांदिया ऐसी स्थिति में लाखड़ा किया कि हम उन उन्चाईयों को ना छूपाए ये इंसाने जनम हीरे जैसा जनम अमोलक बताया गया है ये ही वो जीवन है जिसमें वो उन्चाईयों प्राप्थ हो सकती है और अगर ये हाथों से छिन गया ये ही एक सफर हमारा जीवन का नाकाम्याब रहा इसी जीवन में हम उजाला अपने जीवन में ना कर पाए तो फिर पतन ही पतन है कोई उन चाहेगी को प्राप्त करने की गुंजाइश नहीं रहते है तो यही एक महापुर्शंत जनों का संदेश हर मानव हर इंसान के लिए रहा है जैसे आज भी इस सत्संग में the words of wisdom you heard from so many saints and once again like yesterday I am full of gratitude and thank the team of doctors who have traveled from far off and today Dr. Carey and his associates the team whole team which is working so dedicatedly to relieve as many as possible from the pains and this is a true example of dedication where we think of others before ourselves that's what selflessness is people are full of selfishness for fame for worldly achievements they will always and are taking steps to pull down others and take their places so much exploitation taking place because of that selfishness but in the eyes of God Almighty this Lord selflessness the feeling of selflessness is prime it has a higher stature so the surface of mankind which is done with the feeling of selflessness is what is required because as I said there's so much selfishness we are seeing all around so much ego we have become so egoist that we look down upon others on the basis of caste, color, creed, religion, nationalities on gender basis we always look down upon others whereas it was said that God made man in his own image if God made man in his own image then the regards we have for God we have to have their regards for for the humankind which is the creation of God Almighty and the spark of divinity which resides in all bodies in the form of soul which is from the over soul so we have to like the doctors are treating the pain the ailments which are giving pain in our necks in our backs in our limbs various limbs so they are relieving so many from the pains similarly there is another form of pain which this soul is going through which whole mankind is going through because of this ignorance and being not one with God just living at the level of of worldliness so there are so many ailments which have engrossed people's minds and hearts and hearts we have to do it we have to do it we have to do it हैं ये मखलुक सारी है कुमबा खुदा का वसुदैव कुटुम कम ये पंक्तियां तो हम अर्से से पढ़ते सुनते आ रहे हैं लेकिन इस धर्ती पे बसने वाली वसुदा के उपर बसने वाले तमाम लोगों को हम एक कुटुम का हिसा नहीं मानते हैं हमारी अपनी अपनी बि आतियां अपने मजब मजव मिलत की दिवारें इस कदर हमने खडी कर ली हैं कहां पर कुटुम इस वसुदा पे बसने वाला एक कुटुम है एक कुटुम नहीं है we are a divided lot as I mentioned yesterday to and and I have been always mentioning about Berlin Wall first time I visited Berlin was that in 1987 December 1987 or it was January 88 at that time the wall was intact in its place but second time I visited in 1990 or 91 that wall was no more and few years after that once again when I visited Berlin I saw so much graffiti was done on various pieces of walls which are still maintained which reminds us about once that wall which was dividing and those lines just got engraved deep in my heart in my thought and those lines were that this world is too small for walls that our world is too small for walls and just few days back that is 8th of November an event was organized in Berlin where I was invited to be one of the speakers but because of this event and the dates were so close so I couldn't make it and and the theme of that event and that seminar was also this that the world without walls so saints and sages they never divided us divided us maha purshu bhaktos ne kabhi hume alag lag nahi kiya unhoneh toh belke hume ishi baat ka ush ashaas kira aya ki ek nur hai sab ke andr n starey hai bramahand kshatri waish harijjan ek ki khalkhatsari hain ke hum ek hai parmaatma ki santhana hai then why these barriers the barriers are man-made barriers not God-made barriers a child is born an innocent child he doesn't have any language if somebody belongs to some other culture or one who speaks not that language which the parents speak who have given birth to that child and somebody adapts it that child and the language of that child becomes that which those parents those couple use who have adopted that child like once somebody adapted a child and out of ignorance they started learning that language the child which were they were adapting belong to a marastrian family and those who are ever adapting they belong to a gujarati family and those that couple they started learning marathi language and people asked why are you learning marathi language they said because the child which we are adapting belongs to a marathi family then people said what are you doing the child has no language so we all were born without any language so as i said that all the barriers which we which are dividing us are creations of this very mankind which has been in ignorance whether it was down the ages whether it was centuries ago whether in present times to is prakaar se ye joe insano ko maha osu arwar shoonے bhaghto ne' ji joo sand es donde yo майyao отс ans then us ko samjha nayo nes tananaos koan koakao diso kiaako drishti nahin me liya orし और इसलिए एक दूसरे को नीचा देखते रहे, अपने मजब को उचा, अपनी जाती को उचा, अपनी कौमों को उचा, ये मानते चले गए और दूसरों को दुद्कारते रहे, दूसरों को लताडते रहे, दूसरों पे जुम ढ़ाते रहे, और यही कुछ ये हो रहा है, लेक लर्किन महापुर्ष संटों ने बताया कि किसी को नीचा करके मत देखो, किसी को नीचा करके ना जानो। यहाँ पर हर किसी की की गीमत है, हर किसी का महत्व है। As the saying goes, that builders, they often say that larger stones do not lie well without the lesser ones. If you place a few stones, bigger stones, to create a wall or you construct a house, you require small stones, too, to fill the gaps, to make them steady. Means that even those small stones have a value, they have their importance. So we have not to look down upon others. In this way, we have not seen anyone below. And this is the case that the small of the people are going to be receiving faith. That I want, I want, I want, I want my life, I want it to be a life, I want it to be a life. You have to look down. You have to look down. You have to look down. So the kinds of things in the name of the religion, the Guru, the pilgrimies, the people have come down. और over the centuries इसको क्या रूप दे दिये गए, समाज को ऐसा बंड दिया गया, जिसके कारण ये देश भी सफर कर रहा है, इस देश में ही जाती पाती कि ये बिमारी इतनी अधिक है, विश्च के किसी मुलक में भी नहीं है, जितनी यहां पर है, और ये विडंबना है कि सबसे अध गुरू पीर पैगंबर इस मुलक में पैदा हुए, ये हम चाती पे हाट डाल कर दावे करते हैं, बात वही आ जाती है, कि इसके कारण अग्यानता है, अग्यानता है और हम कुछ सोच चलते चली जा रही है, हमारी चाल वैसे चलती चली जा रही है, एक कतार में अबादत कर करने के लिए बैठे हुए, एक उन में से ही उसने देखा, मेरे आगे वाले की कमीज थोड़ी छोटी है, उसका थोड़ा सा शरीर का हिस्सा नजर आ रहा था, तो उसने आगे वाले की कमीज खीच दी, कि वो थोड़ा सा नगन हिसा ढख जाए, उसने उस भाव से खिंची व पूछा क्या कर रहे हो, कहते हैं पीछे वाले से पूछो, उससे काओ, कहता है पीछे वाले से पूछो, यानि कि वो कहां से अरंब हुई थी, वो तो पता ही नहीं, जैसे वो एक और, एक कहावत है, जिसमें एक वो कोट निगाहों में आय थी, कि वेन यू हेर अईविटनेस अकाउंट, तो डिफरेंट आईविटनेस अकाउंट और एक्सिदेंट, यू वोंडर अवाओ दो हिस्टरी, एक ही घटना हुई होते हैं, और दो जो कहते हैं, हम चश्मदीद हैं, दोनों के बेहान अलग हैं, और सोचें के हिस्टरी में पत अपने आधार बना कर चलते चले आ रहे हैं, अंदकार ढोते चले आ रहे हैं, जैसे कि उस वकत भी जब ये मनने ता थी कि धरती गोल नहीं है, लेवल्ड है, और उस इनसान के साथ क्या जुम किये गे उसके उपर, जिसने ये कहा कि धरती गोल है, मार डालो इसको, काट डा ये आया बताने के लिए कि धरती गोल है, हमारे बाप, हमारे दादा पर दादा वो क्या ना समझ थे, क्या वो नादान थे, लेकिन टाइम प्रूवड दाएम प्रूवड तो तो दास वही बात कर रहा था कि हम अग्यानता में रहते हैं, और इसी अग्यानता को दूर करने के लिए ही, जैसे कबीर जी ने कहा कि तिमिर गयोरवी देखते, कुमती गई गुरू ग्यान, सुमती गई यती लोबते और भगती गई अभिमान, कि तिमिर गयोरवी देखते, तिमिर अंदकार मिटता है, रव जीवन में उजाला हो जाता है, ये की ठंग है। रोशनी का रटन करने से भी नहीं होने वाला है। आपके कमरे में अंदकार है, आप रोशनी रोशनी, 5000 वांटस, जितना मर्जी रटन करते रहें। ठोकरे ही ठोकरे हैं, ब्रहम ही ब्रहम है, ना जिक्र करने से, ना जाकारे लगाने से, ना रटन करने से, उजाला होने वाला है और अगर आप दीपक की तस्वीर भी बना लो अगर अंदकार है कोई तस्वीर उठा कर ले आए देखो इस पे दीपक बना हुआ है लौ भी बनी हुई है उजाला हो जाएगा कहां होगा हकीकत वाला दीपक चाहिए जिसमें लौ जग रही है वोई रौशनी करेगे इसी परकार से जो सत्य है परमातमा इश्र यही वो रौशनी है यह जब तक हमारे जीवन में ना आएगा तब तक हम अंदकार हम ढोते चले जाएंगे तो यह चेतावनी और यह जागरिती महापुर संत जन यह हमें परदान कर रहे हैं कि हम भी इस परकार से जागरुक हो जाएं हम भी सच्चाई से अवगत हो जाएं हम भी अपनी असल पहचान बना लें जो एक हमारा असली वजूद है उसमें हम स्थित हो जाएं इसी लिए का जाता है कि नो दाय सेल्फ वो रहाओ्भत कि अिवय कुछले झाय इंप इंप्ते के का इंप तर्म एमावियार जनियों हो जरत यसले लुद ब्हाओ्वा थैतों ऱ लहेशने हैं तर्या जिय कि निझे इन्है of peace and bliss only then otherwise we have been full of hatred and hating others we have been giving pains to others we have been looking down upon others so if this realization takes place only then we think for the welfare of others and we just consider them as a member of the family which I belong to and in this way we will not bear the blame so this is a state which is the saints that we are the saints the saints the saints the saints of these क्योंकि अब हमें वो एक जागरुपता मिल गई है वो जागरिती आ गई है तो इस प्रकार से यही एक महापुशों के संतों के संदेश और ये पैगाम ये हमेशा से रहे हैं और ये हर काल के लिए हैं ये हर सदी के लिए हैं हर इंसान के लिए हर जनरेशन वालों के लिए हैं आज भी आपने Nobel Laureate Satyarthi Ji जिनको ये संमान मिला Nobel Peace Prize few hours back he was here and he shared his thoughts and the work he is doing for the children because of which he is honored so he also mentioned के इस तरह से एक छोटे छोटे बच्चों को भी हम क्या संसकार देते हैं छोटे छोटे बच्चों का क्या हश्र करते हैं तो छोटे बच्चों के जहन में हम जो कुछ भर रहे हैं वो बड़े ही भर रहे हैं और वो शायर का शेर अक्सर दोहराय जाता है कि देखकर बड़ों की दुनिया एक छोटा बच्चा बड़ा होने से डरता है कि एक बड़ों की दुनिया देखकर एक छोटा बच्चा बड़ा होने से डर रहा है कि क्या यही बड़पन होता है यही कुछ किया जाता है यही एक जुल्मों सितम यही एक दूसरे को दुद्धकारना यही एक दूसरे की निंदा बखीली करने यही एक दूसरे पर कीचड उचालना क्या यही बड़ा होना हुआ करता है तो इस तरह के बच्चों को जो संसकार दिये जाने चाहिए जो बच्चों का अपना एक असल वजूद है उसकी कदर करना ये भी हमारा एक फर्ज बनता है ये हमारा एक कर्तवे बनता है यार से अबजर भी करते हैं, बड़ों को देखते हैं बड़े क्या करते हैं like once it happened a couple, husband and wife they invited guests to their house for dinner, for supper and the time came and all the guests were there in the house there were childrens too and there was so much noise and children were breaking things precious things in the house so much gossiping was going on so the wife she was in the kitchen and she calls her young daughter and tells her that child we are going to start supper and we always pray to God before taking meals so you will do it today you will read the prayers and the daughter says mom I do not know what to say I do not remember the words and the mother says no worries what mom says that you repeat over there you recite over there and time came and child the daughter she started the prayer oh God why on earth I invited these guests to my house because the mom was saying that using those words in the kitchen so we have to think twice hundred times that children are sharp observers what we are giving them what thoughts we are giving them what sort of speech we are giving them which they will imbive तो इस तरहें से चोटे चोटे बच्चों में भी ये संसकार सुदर संसकार ये भरने बहुत आवशक हैं और ये सारी जिम्मेदारी बढ़ों के उपर ही है कि वो अपने उपर इस परकार से जजब रखें आपने आपको विवेक पूर्वक निभाएं और इस प्रकार से बच्चों को भी एक गलत रास्ते पे जाने से रोकें जो की आज कई कई ऐसी मिसाले कि छोटे-छोटे बच्चों से चोरियां करवाई जा रही हैं छोटे छोटे बच्चों से डाके डिलवाय जा रहे हैं छोटे छोटे बच्चों में हत्यार दे के जाने लेने के उनको साधन बनाया जा रहा है लेकिन आप सभी बच्चों को वो संसकार दे रहे हैं कि वो ऐसे भव नागरिक बने आने वाले समय में कि वो शान बने समाज की देश की विश्व की मानवजाती की वो असल पहचान बने तो इस तरह से बच्चों के प्रतिवी हमने इस तरह से जाग रुख होना है तो दास और अधिक शब्दों का सहरा नहीं लेगा समय काफी आगे बढ़ चुका है और अन्त में इसी अरदास प्रातना के साथ आप से अजाज़त चाहेगा कि दातार प्रभू कृपा करे आप सबी को तोफीक शक्ती दे ताकि जो असूल है मानवता प्यार भाईचारे वाले एकता वाले हामनी इन वननेस जो नारा दिया गया ये हामनी हमेशा जीवन में बनी रहे ये सदभावनाएं हमेशा जीवन में बनी रहे और इस प्रकार से जो जैसे कावी है कि हामनी मेक्स स्मॉल थिंग्स ग्रो और लैक अफिट मेक्स ग्रेटर थिंग्स डिके तो यह हामनी, यह मिलवरतन, यह सदभावना, यह हमारे मन में बनी रहे हामनी between the mind, body, soul यह इस परकार से हामनी हमारे अपने एक वजूद में बनी रहे क्योंकि कई दफ़ा हम अपने आप में हामनी में नहीं होते हैं तो इसी तरह से हम अपने आप में भी हामनी में रहें और चारों तरफ हामनी भरा वातवरन स्थापित करने में भी अपने योगदान देते चले जाएं इनी शब्दों से दास आप से अजाज़त चाहेगा साथ संगर जी धानने